अस्सलाम वालेकुम guys, I hope you all are fine and doing great. आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही मज़ेदार खट्टी मीठी imli ki chatni की recipe. बहुत कम इंग्रेडिएंट्स यूज़ होते हैं इसमें। आप इसे बना के स्टोर भी कर सकते हैं और इसके अलावा आप इसे बहुत सी डिशेस के साथ सर्व कर सकते हैं। चलें फिर इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। imli ki chatni बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है। imli ki chatni बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 150 ग्राम इमली ली है, जिसमें मैंने एक कप पानी डालकर दो घंटे पहले भिगो के रख दिया था इसे। ब्राउन शुगर हाफ कप, अगर आपके पास ब्राउन शुगर नहीं है तो आप इसकी जगह वाइट शुगर भी यूज़ कर सकते हैं, जो हम नॉर्मली घर में यूज़ करते हैं। एक कप पानी चाहिए हमें और हमें चाहिए paprika powder one teaspoon, salt half teaspoon, ज़ीरा पाउडर वन टीस्पून, अदरक पाउडर हाफ टी स्पून। अब सबसे पहले जो इमली हमने भिगो के रखी हुई थी उसमें से हम इमली का पल्प निकाल लेंगे। इसके लिए हम एक स्ट्रेनर ले लेंगे इस तरह से। इससे क्या होगा कि इससे सारा पल्प अलहदा हो जाएगा और गुठलियाँ अलहदा हो जाएंगी। इस तरह से अब हम इसे मिक्स करेंगे और सारा पल्प अलहदा कर लेंगे। तो ये देखिए, जितना पल्प इजीली निकल सकता था वो हमने निकाल लिया। अब जो हमने एक कप पानी लिया था वो इस इमली में ऐड करेंगे और अच्छे से सारा पल्प निकाल लेंगे। इसी तरह से थोड़ा-थोड़ा करके सारा पानी हम इसमें ऐड करेंगे और पल्प निकाल लेंगे। तो ये देखिए, सारा पल्प हमने इमली का अच्छे से निकाल लिया। अब हम इन गुठलियों को वेस्ट कर देंगे और इमली के पल्प से हम चटनी तैयार करेंगे। चटनी बनाने के लिए हम एक बर्तन ले लेंगे, फ्लेम ऑन करेंगे और फ्लेम हमें मीडियम पर रखना है और इसमें ऐड कर देंगे इमली का पल्प, सारा ऐड कर देंगे। अब हम इसमें बॉयल आने तक इसे कुक करेंगे। जैसे ही इसमें बॉयल आता है फिर हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो ये देखिए, इमली के पल्प में बॉयल आना स्टार्ट हो गया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे ब्राउन शुगर। इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें सारे मसाले भी ऐड कर देंगे। तो सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे ज़ीरा पाउडर, सॉल्ट ऐड करेंगे। सॉल्ट और शुगर आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम ज़्यादा कर सकते हैं। पेपरिका पाउडर ऐड करेंगे। अगर आपके पास पेपरिका पाउडर नहीं है तो आप इसकी जगह one four teaspoon red chilli powder भी ऐड कर सकते हैं। और लास्ट पर इसमें ऐड कर देंगे अदरक पाउडर। और अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और 10 मिनट के लिए इसे मीडियम फ्लेम पर कुक करेंगे। तो 10 मिनट तक मैं इसे कुक करती हूँ मीडियम फ्लेम पर, फिर आपको दिखाती हूँ कि ये कितनी थिक हो गई है।
दस मिनट के लिए हमने इसे मीडियम फ्लेम पर कुक किया और आप देख सकते हैं कि imli ki chutney थिक होना स्टार्ट हो गई है। तो ये देखें, इसकी थिकनेस आप देख लें। अगर आपको इसे और थिक करना है तो आप इसे पाँच मिनट के लिए और कुक कर लें। तो मुझे अपनी चटनी को जो है वो थोड़ा सा थिक और करना है, तो इसलिए मैं इसे पाँच मिनट के लिए और कुक करूँगी और फिर आपको दिखाती हूँ इसकी थिकनेस। तो यहाँ पर पाँच मिनट के लिए मैंने चटनी को और कुक किया और जितनी थिक मुझे चाहिए थी उतनी थिक ये हो गई है। अब हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। हो सकता है कि अभी ये आपको थिक ना लगे, लेकिन ठंडी होने के बाद imli ki chutney और थिक हो जाती है, इसलिए आपको इसे ज़्यादा थिक नहीं करना, वरना ये ठंडी होने के बाद बहुत ज़्यादा थिक हो जाएगी। तो अब हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे निकाल लेंगे। तो यहाँ पर imli ki chutney जो है वो थोड़ी सी ठंडी हो गई है और आप देख सकते हैं कि इसकी थिकनेस भी ज़्यादा हो गई है। तो यहाँ पर तैयार है हमारी बहुत ही मज़ेदार खट्टी मीठी सी imli ki chutney. आप इसे एयर टाइट जार में डालकर 10 से 15 दिनों के लिए फ्रिज में रखकर स्टोर कर सकते हैं और अगर आप इसे ज़्यादा दिनों के लिए स्टोर करना चाहते हैं तो आप इसे फ्रीज़र में रखिएगा। तो उम्मीद है कि आपको ये बहुत ही आसान खट्टी मीठी सी imli ki chutney की recipe पसंद आएगी। आप इस recipe को ट्राई कीजिएगा और मेरे साथ अपना फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा। ऐसी ही मज़ेदार Recipes मैं आपके साथ शेयर करती रहूँगी। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।